प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। बच्चों जो आज की क्लास है वो हम सिक्स क्लास का जो टॉपिक है फर्स्ट चैप्टर का, यानी यूज़ ऑफ कॉमा के बारे में स्टडी करेंगे। बेटा कॉमा जो मैथमेटिक्स में बहुत ही ज़्यादा यूज़ करा जाता है और ये क्यों यूज़ करा जाता है मैं आज की क्लास में आपको बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को और कॉमा के बारे में स्टडी करते हैं। देखो बेटा यूज़ ऑफ कॉमा, देखो मैथमेटिक्स में जब हम कॉमा का प्रयोग करते हैं वो दो कामों के लिए करते हैं, या यूँ कहूँ कि कॉमा हमारा यूज़ करना हमारे लिए दो मदद करता है। पहला एक तो रीडिंग, यानी लार्ज नंबर को रीडिंग करने में, दूसरा लार्ज नंबर को लिखने में कॉमा हमारी बहुत ज़्यादा मदद करता है, ठीक है। अब जब हम कॉमा लगाते हैं किसी नंबर के आगे या बीच में या कहीं पे भी हम कॉमा लगाते हैं तो उसकी एक निश्चित वैल्यू होती है, ठीक है। तो इसी के लिए बेटा क्या हो रखा है हमारे पास में जो नंबर सिस्टमों को पढ़ने का जो तरीका है, न्यूमरेशन को पढ़ने का, रीडिंग करने के जो तरीके हैं, उसके दो इंपॉर्टेंट सिस्टम होते हैं। एक होता है हमारा इंडियन न्यूमरेशन सिस्टम होता है और एक होता है इंटरनेशनल सिस्टम। यानी पहला होता है भारतीय संख्यांकन पद्धति होती है और दूसरा होता है अंतर्राष्ट्रीय होता है, ठीक है। तो मैंने कुछ बातें इधर लिख रखी हैं, ये आपको एक नोट की तरह हेल्प करेंगी और कॉमा को कैसे लिखा जाता है, कितने प्लेस पे लिखा जाता है, ये सब आपको बताने में मदद करेगी। तो पहले मैं बता देता हूँ बेटा आपको जो इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन है। इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन में हम काउंटिंग कैसे लिखते हैं बेटा नंबरों को, हम वंस प्लेस का यूज़ करते हैं, यानी हिंदी में क्या होता है इकाई का स्थान। हम क्या करते हैं बेटा, टेंस प्लेस का यूज़ करते हैं, यानी दहाई का स्थान आपने सुना होगा। हम हंड्रेड्स प्लेस का यूज़ करते हैं, हम थाउजेंड प्लेस का यूज़ करते हैं, हम टेन थाउजेंड का प्लेस का यूज़ करते हैं, हम लाख का यूज़ करते हैं, करोड़ का यूज़ करते हैं और ऐसे इस तरीके से यूज़ करते चले जाते हैं, जो भी बड़ा नंबर आता जाता है, ठीक है। बट हम जब इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन में कॉमा लगाते हैं तो जो फर्स्ट कॉमा लगता है बेटा राइट साइड, राइट साइड समझ रहे हो आपने, ठीक है ना, कि जैसे अगर मेरा ये मेरे लिए तो राइट साइड ये है, लेकिन आप देखोगे अगर मैं बात करूं तो आपके लिए तो राइट साइड ये हो जाएगी ना। तो मैं ये आपको बताऊं कि कॉमा लगाया जाता है राइट साइड से। राइट साइड से मतलब कि जहां से हमारा जो यूनिट या वंस डिजिट स्टार्ट होता है वहां से हम कॉमा लगाना शुरू करते हैं। तो पहला जो कॉमा लगाया जाता है वो लास्ट डिजिट से तीन यानी हंड्रेड प्लेस के पास में लगाया जाता है, ठीक है ना, हंड्रेड प्लेस के बाद में। तो मैंने सारी बातें लिख रखी हैं, कौन सा कॉमा कहाँ लगाया जाता है और उसको क्या रीडिंग करा जाता है। तो चलिए बेटा नोट देखते हैं क्या है। देखो बेटा पहला काम यूज़ ऑफ कॉमा। देखो बेटा to write a large number often we use comma, यानी बड़े नंबरों को लिखने के लिए जैसा कि मैंने आपको बताया था हम कॉमे का प्रयोग, यानी कॉमे को हिंदी में अल्पविराम कहते हैं, प्रयोग करते हैं। कॉमा क्या हेल्प करता है हमारी, Comma help us in reading and writing large number. इस बात को बेटा अंडरलाइन कर देना। कॉमा हमारी मदद करता है किसी बड़ी संख्या को लिखने और पढ़ने में, दोनों कामों में, लिखने में भी और पढ़ने में। तो कॉमा लगाने के हमारे पास में दो सिस्टम होते हैं कॉमा को यूज़ करने के लिए। तो मैंने लिख दिया there are two important system of using commas. पहला होता है बेटा हमारा इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन और दूसरा होता है इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन होता है। क्लियर है? ये दोनों प्रणाली का हो या दोनों सिस्टम का हो, कॉमा को लगाने के लिए प्रयोग होते हैं। ठीक है, देखो इंडियन सिस्टम का मतलब ये होता है बच्चों कि हम भारत में जब नंबर लिखते हैं तो कॉमा कहाँ लगाएं, लेकिन इंटरनेशनल जब हम आ, बात करते हैं एक इंटरनेशनल लेवल पे तो कॉमा अलग तरीके से लगता है, हमारे इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग नहीं लगता। ठीक है, तो ये दोनों, जब हमें इंडियन सिस्टम में लगाना हो तो हम इंडियन के अकॉर्डिंग लगाएंगे और जब हमें इंटरनेशनल के अकॉर्डिंग लगाना है तो हम इंटरनेशनल के अकॉर्डिंग ही लगाएंगे। तो देखो बेटा, पहला मैं एक एक करके आपको स्टडी करा देता हूँ कि भाई इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन में कॉमा कहाँ आता है। पहली बात, in our Indian system of numeration हम क्या क्या यूज़ करते हैं बेटा? वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड। हालांकि इसके बाद हम टेन थाउजेंड भी यूज़ करते हैं, लेकिन इसके बाद में हमारे पास आता है हमारा लाख और करोड़ आते हैं, यानी लाख और करोड़ आते हैं। तो जो बेटा फर्स्ट कॉमा है ना, यानी जो फर्स्ट कॉमा की बात करें, ये आता है कम्स आफ्टर हंड्रेड प्लेस। ठीक है, यानी हंड्रेड प्लेस के बाद में ये कॉमा आता है हमारा। हंड्रेड का मतलब जानते हैं ना बेटा आप, पहले यूनिट फिर टेंस फिर हंड्रेड आता है, यानी हंड्रेड प्लेस के बाद में आएगा। ठीक है, या तो यूँ कहो three digit from the right, यानी एक दो तीन, राइट से तीन डिजिट के बाद में आएगा। एंड मार्क्स थाउजेंड, तो ये बताएगा क्या, जब हमें रीडिंग क्या करेंगे इसकी, इसकी रीडिंग करेंगे बेटा हम थाउजेंड की काउंटिंग में। ठीक है, आप कहोगे कि हंड्रेड प्लेस पे आएगा, थाउजेंड में कैसे काउंट करेंगे, ये आपको जब मैं एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा ना, जब आपको पता चलेगा। मैंने कुछ एग्जाम्पल लिख रखे, मतलब वैल्यू जो है हंड्रेड प्लेस के बाद में आएगी, लेकिन पढ़ा इसको थाउजेंड में पढ़ा जाएगा, कैसे मैं आपको समझाऊंगा। ठीक है, नेक्स्ट कॉमा, अगर हमने थर्ड आ, मतलब तीसरे स्थान पे कॉमा लगा दिया है तो उसके बाद में द सेकंड कॉमा लगाने की बारी कब आती है बेटा? The second comma comes two digits later, यानी फिर उसके दो डिजिट के बाद में आता है। यानी पहला लगा कितने डिजिट, कितने डिजिट के बाद बेटा? तीन डिजिट के बाद, फिर दूसरा दो डिजिट के बाद। अगर हम बात करें राइट से तो पांचवें स्थान पे, ठीक है ना, यानी five digit from the right, it comes after ten thousand. लेकिन ये किसके बाद आता है? टेन थाउजेंड के बाद। लेकिन ये मार्क्स वैल्यू कितनी करता है बेटा? लाख को मार्क करता है, यानी एक लाख को रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है, तीसरे कॉमे की बात करें बेटा, the third comma comes after another two digit. देखो पहला आया तीन डिजिट के बाद में, फिर आया दो डिजिट के बाद में, फिर अगला भी आएगा और अगली दो डिजिट के बाद में कॉमा आएगा। यानी पहला आया तीन, फिर दूसरा आया दो के बाद यानी पाँच, और अब आएगा सेवन डिजिट के बाद में। यानी हम कहें इसको कि सेवन डिजिट फ्रॉम राइट, यानी राइट से सेवन डिजिट के बाद में, यानी it comes after टेन लाख, ये आएगा टेन लाख के बाद में, लेकिन रिप्रेजेंटेटिव यानी मार्क कौन सी वैल्यू करेगा, करोड़ को करेगा। अब आप सोच रहे होंगे मैंने ये सारी बातें लिखी हैं, यहाँ पे हंड्रेड के बाद में आ रहा था तो उसको थाउजेंड में पढ़ा जा रहा था, और यहाँ टेन थाउजेंड के बाद में आ रहा था तो उसे लाख पढ़ा जा रहा था, और जहाँ लाख के बारे में बाद में आ रहा था तो उसे करोड़ पढ़ा जा रहा था। कन्फ्यूजन हो रही है ना थोड़ी? अब देखो सारी कन्फ्यूजन क्लियर होगी। देखो ये मैंने कुछ एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, यानी ये है हमारा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी ये एट डिजिट का एक नंबर है। अब देखो मेरी बात ध्यान रखो, मैंने पहला कॉमा बोला था हंड्रेड प्लेस के बाद में, यानी देखो पहला unit place, tens place, hundred, या बोलो वंस प्लेस, टेंस प्लेस और फिर हंड्रेड प्लेस। तो पहला कॉमा देखो हंड्रेड प्लेस के बाद में है ना, यानी देखो first comma comes after hundred place, ठीक है, ये कॉमा दिख रहा है बेटा आपको, ये रहा, यानी पहला कॉमा आया है हंड्रेड प्लेस के बाद में। फिर देखो बेटा, यानी ये रिप्रेजेंट करेगा, यानी मार्क करेगा थाउजेंड की वैल्यू को, ठीक है, यानी थाउजेंड की वैल्यू को क्या मार्क करेगा, यानी ये हम इसको नहीं कह रहे, यानी जहां ये कॉमा आया है ना इसके आगे जो डिजिट्स है ना इसको ये थाउजेंड रीडिंग कराएगा, ये मतलब है मार्क्स थाउजेंड का मतलब ये इसको थाउजेंड रीडिंग कराएगा। अब देखो बेटा, the second comma comes two digits later. अब देखो पहला आ गया तीन डिजिट के बाद में, फिर अगला आएगा दो डिजिट के बाद में, ठीक है बेटा। तो ये देखो अगला देखो ये दो डिजिट के बाद में फिर कॉमा आया, और ये क्या रिप्रेजेंट करेगा बेटा, ये नहीं मार्क करेगा ये वैल्यू को लैख को, यानी यहाँ पे इसे फाइव लाख पड़ जाएगा। जैसे यहाँ पे तो हंड्रेड है ये, और ये थाउजेंड पड़ा जाएगा, इसे लाख में पड़ जाएगा। फिर आएगा बेटा the third comma comes after another two digit. अब अगले देखो पहला आया तीन, फिर दो, फिर अगली दो के बाद में आएगा, और अगर वो दोबारा दो के बाद में जब आएगा तो वो आएगा हमारे किसके बाद में बेटा, टेन लाख के बाद में, और टेन लाख के बाद में आने का मतलब वो करोड़ को रिप्रेजेंट करेगा, यानी ये रहा। यानी इस नंबर को हम कैसे रीडिंग करेंगे बेटा, देखो और देखो ये देखो पहला कॉमा आया, पहले कॉमे के लिए हम क्या करेंगे बेटा, ये थाउजेंड के रूप में, और दूसरे को लाख के रूप में, और फिर हम करोड़ के रूप में। तो स्टार्ट कैसे करेंगे, seven crore five lakh three thousand eight hundred seventy two. Clear है? ऐसी ही देखो बेटा, पहला कॉमा तीन, फिर दो, फिर दो, और ऐसे ही चलता रहेगा आगे भी। तो इसे क्या पढ़ेंगे बेटा, पहला देखो तीन कॉमे आए, एक दो तीन। अगर हम वहाँ से बात करें राइट साइड से, तो पहला कॉमा थाउजेंड में रीडिंग करा जाता है, दूसरा लाख में, और तीसरा करोड़ में। या कहो तीन कॉमे तो पहला करोड़ में, दूसरा लाख में, और तीसरा किस में रीडिंग करा जाएगा, थाउजेंड में। देखो बेटा इसे क्या पढ़ेंगे बेटा हम, eight crore seventy five lakh fifty thousand three hundred seventy five. Clear है? अच्छा इसे देखो बेटा, पहला कॉमा देखो एक दो तीन डिजिट के बाद, फिर दूसरा एक दो डिजिट के बाद, फिर तीसरा एक दो डिजिट के बाद। तो देखो बेटा अब यानी ये रिप्रेजेंट करेगा करोड़ को, यानी ये five crore Eight lakh one thousand five hundred ninety two. Clear है? अब आपको समझ में आया वो बात क्या लिखी है मैंने, मतलब जो कॉमा हमारा आ रहा था हंड्रेड प्लेस के बाद में वो थाउजेंड को रिप्रेजेंट कर रहा है बेटा। देखो यहाँ हंड्रेड प्लेस के बाद में आ रहा तो ये थाउजेंड को रिप्रेजेंट कर रहा है। और जो सेकंड कॉमा आ रहा था वो आ रहा था बेटा हमारा किसके बाद में, टेन थाउजेंड के बाद में, तो वो हमारा किसको मार्क कर रहा था, लैख को। तो हम इसे बेटा देखो, यानी ये आ रहा देखो यूनिट और फिर आ गया टेन, फिर हंड्रेड, फिर कितना आ गया थाउजेंड, टेन थाउजेंड के बाद में आ रहा है। तो लेकिन ये इसको रीडिंग क्या पढ़ा जा रहा है बेटा, हमारा लैख में पढ़ा जा रहा है ना। और फिर जो नेक्स्ट कॉमा यानी जो the third comma comes after another two digit, यानी दोबारा दो डिजिट के बाद में आएगा और ये आता है हमारा टेन लैख के बाद में, ठीक है, टेन लैख प्लेस के बाद में आता है और ये मार्क करता है वैल्यू करोड़ को। तो देखो पहला, अब सिंपल समझो, पहला तीन, फिर दो, फिर दो दो करके आएंगे, ठीक है। तो देखो अभी यहाँ से किस में पढ़ा जाएगा बेटा, ये करोड़ में, ऐसे ये वाला पार्ट करोड़ में पढ़ा जाएगा। अब आपसे जो पहली एक्सरसाइज है उसके अंदर क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, अभी मैं आपको एक इंटरनेशनल सिस्टम भी पढ़ाऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं कुछ बातें बता देता हूँ आपको। आपसे बोला जाता है, आपको एक नंबर दे दिया जाएगा और आपसे बोलेगा कि इसको कॉमा लगाओ, इस बड़े नंबर पे कॉमा लगाओ। आपको चॉइस देगा, वो बता देगा कि कंपलसरी क्या, कंपलसरी भी बोल सकता है या चॉइस भी देगा कि आपको इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग लगाना है या आपको इंटरनेशनल सिस्टम के, और आपको उसका अकॉर्डिंग मतलब कॉमा लगाना है। एक और जो का खास बात है आपको यहाँ समझाने के लिए वो है राइटिंग ने राइटिंग नेम्स ऑफ नंबर। यानी जब हम आ, किसी नंबर का नाम लिख रहे हो, नाम लिखने का मतलब उस नंबर को या लार्ज नंबर को हम लैंग्वेज में रख रहे हो, तो हमें कभी भी कॉमा का प्रयोग नहीं करना है, ठीक है बेटा। यानी कॉमा का प्रयोग हम कब कर सकते हैं, जब कोई बड़ा नंबर न्यूमरेशन के फॉर्म में, यानी गिनतियों की फॉर्म में अगर वो हो, काउंटिंग की फॉर्म में हो, तभी हम कॉमा का प्रयोग करेंगे। बट जैसी हम उस नंबर को क्या करेंगे बेटा, अगर उस नंबर को अगर हमें लैंग्वेज में लिखना है, इंग्लिश लैंग्वेज में लिखना है, तो हम कॉमा का प्रयोग कदापि नहीं करेंगे, ठीक है। मैंने आपको ये बताया कि कॉमा फर्स्ट कॉमा कहाँ लगता है, सेकंड कॉमा कहाँ लगता है, थर्ड कॉमा कहाँ लगता है। अब आप ये और सीख लो कि उस नंबर को हम लिखते कैसे हैं, क्लियर है। अब देखो बेटा, इन्हीं एग्जाम्पलों की बात करते हैं कि जो पहला कॉमा है, आप देखो यहाँ से, जैसे कि देखो पहला कॉमा मैंने लिखवाया है यहाँ पे बेटा थ्री, यानी हंड्रेड प्लेस के बाद में, मतलब यानी तीन डिजिट के बाद में। दूसरा कॉमा दो डिजिट के बाद में, और फिर तीसरा कॉमा भी दो डिजिट के बाद में। अभी मैंने आपको बेटा ये बात बताई कि जो पहला कॉमा होता है वो हंड्रेड प्लेस के बाद में तो लगता है, बट वो थाउजेंड को मार्क करता है वैल्यू को। तो यानी यहाँ पे हमारा जो है, यहाँ थ्री को हम थाउजेंड मार्क करेंगे, ठीक है ना, यानी थाउजेंड की फॉर्म में रीडिंग करेंगे।
दूसरा बताया था बेटा आपको, जो दूसरा कॉमा लगता है वो इसके दो डिजिट और बाद, यानी अगर वहाँ से बात करें तो फाइव डिजिट के बाद में, यानी राइट साइड से पाँच डिजिट के बाद में लगता है, और वो लगता है टेन थाउजेंड प्लेस के बाद में। और जो मार्क क्या करता है बेटा, लैख की वैल्यू को मार्क करता है, यानी यहाँ पे हम इसको फाइव को लैख की टर्म में पढ़ेंगे। नेक्स्ट जो थर्ड कॉमा है बेटा वो पड़ता है अनदर दो डिजिट के बाद में, यानी किसके बाद में पड़ेगा, अगर हम राइट से बात करें पहला तीन, फिर दूसरा दो और यानी पाँच, और फिर दो और बाद यानी सात डिजिट के बाद में लगेगा। और जो क्या करेगा बेटा, हमेशा करोड़ को रिप्रेजेंट करेगा, है ना। प्लेस कौन सा, ठीक है, टेन लाख प्लेस में लगेगा, लेकिन वैल्यू किसको रिप्रेजेंट करेगा, करोड़ को। आप देखो जैसे इसे पढ़ा क्या जाएगा, जैसे आप देखो पहला वन टू थ्री डिजिट के बाद में लगा है, तो देखो यूनिट यानी वंस प्लेस, और फिर टेंस, और फिर हमारा हंड्रेड, और फिर आएगा थाउजेंड प्लेस, फिर टेन थाउजेंड आता है ना, तो हम इसे पढ़ेंगे बेटा थ्री थ्री थाउजेंड की फॉर्म में। और फिर आता है बेटा हमारा ये हो गया टेन थाउजेंड, फिर आ रहा है हमारा टेन थाउजेंड के बाद में देखो यहाँ इसके बाद में कॉमा आ रहा है, तो ये अपने से आगे आने वाले नंबर को लैख की फॉर्म में पड़ेगा। अगला फिर टू डिजिट के बाद में, तो ये अपने से आगे वाले नंबर को करोड़ की फॉर्म में पड़ेगा, है ना। ये मतलब है इसका कॉमे का मतलब, ठीक है ना। अब देखो जैसे कि इसको क्या पढ़ा जाएगा, seven crore five lakh three thousand eight hundred seventy two, ठीक है। अच्छा इसे क्या पढ़ा जाएगा, देखो बेटा पहला तीस तीन तीन डिजिट के बाद, फिर दूसरा दो के बाद, फिर दो के बाद, ऐसे, यानी पहला हम राइट से तीन डिजिट के बाद, फिर दो के बाद, फिर दो दो के बाद में लगाएंगे। आप सिंपल लॉजिक समझो, पहला तीन डिजिट के बाद, दूसरा दो, फिर दोबारा दो, यही तो बता रहा हूँ मैं आपको। तो यहाँ देखो पहला तीन, फिर दो, फिर दो के बाद में। अब जो पहला तीन तीन के बाद में आएगा वो अपने से आने वाले पहले जो नंबर है उसको थाउजेंड की फॉर्म में पड़ेगा, और अगला दो के बाद में आएगा तो वो लैख की फॉर्म में पड़ाएगा, और जो अगला आएगा वो उससे पहले वाले को करोड़ की फॉर्म में, यानी इसको करोड़ की फॉर्म में पड़ेगा, यानी eight crore seventy five lakh fifty thousand three hundred seventy five. Clear है? इसे क्या पढ़ेंगे बेटा हम, जैसे देखो पहला कॉमा आया हमारा कितने डिजिट के बाद में, तीन डिजिट, फिर दो, फिर दो के बाद में, तो इसे पढ़ेंगे बेटा five crore eight lakh one thousand five hundred ninety two. मैं आपको लिख के भी बता देता हूँ बेटा इनको लिखने की टेक्निक क्या है। पहले नंबर को जैसे हमें लिखना है तो इसे लिखेंगे बेटा हम सेवन करोड़, है ना, फिर कितना बेटा फाइव लाख, लाख की फॉर्म में आएगा यानी फाइव लाख, फिर बेटा थाउजेंड की फॉर्म में आएगा यानी थ्री थाउजेंड। अगला जो यानी इसने इसने इस कॉमे ने थाउजेंड के फॉर्म में पढ़ा। अब तो ये आपको पता है कि भाई एट हंड्रेड सेवेंटी टू है ये, तो ये होगा हमारा eight hundred seventy two, eight हंड्रेड सेवेंटी टू है। ठीक है बेटा, नेक्स्ट देखो बेटा, इसे पहला कॉमा वही तीन के बाद में आया है, फिर दो, फिर दो, दो के बाद में, तो ये करोड़ को रिप्रेजेंट करेगा, यानी दूसरे का जो नेमिंग होगी वो कैसे होगी बेटा, एट करोड़ सेवेंटी फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड और कितना है बेटा, three hundred seventy five, three hundred seventy five. ठीक बेटा, नेक्स्ट को कैसे पढ़ेंगे बेटा आप, इसको कैसे लिखेंगे इसे, यानी ये हो गया बेटा आपका फाइव। देखो पहला तीन डिजिट के बाद फिर दो, फिर दो, पहला क्या रिप्रेजेंट करेगा, यानी इसको हम थाउजेंड की फॉर्म में रीडिंग करेंगे, इसको लाख की फॉर्म में और इसे करोड़ की फॉर्म में, यानी फाइव करोड़ एट लाख वन थाउजेंड और फिर कितना है बेटा, five hundred, five hundred ninety two. ठीक है बेटा, अब देखो दोबारा कंफ्यूज मत हो, पहला तीन डिजिट के बाद, फिर अगली दो के बाद, फिर अगला दो के बाद, यानी तीन फिर दो, दो के बाद में लग रहा है। तो पहला जब तीन के बाद में लगेगा तो वो अपने से आने पहले आने वाले नंबर को क्या पड़ेगा, थाउजेंड के में। फिर दूसरा दो डिजिट के बाद लगेगा तो अपने से आने वाले पहले वाले नंबर को किसकी फॉर्म में पड़ेगा, लाख की फॉर्म में। फिर अगला लगेगा तीसरा कॉमा, फिर दो डिजिट के बाद में, तो उस कॉमे से पहले जो अंक आएगा उसको या नंबर को क्या पढ़ा जाएगा, करोड़ की फॉर्म में। देखो दोबारा समझो, सिंपल लॉजिक है। पहला कॉमा तीन डिजिट के बाद में, यानी हंड्रेड प्लेस के बाद में लगेगा, तो हंड्रेड प्लेस से पहले भी जो भी जो अंक डिजिट आएगी या नंबर आएगा उसको हम थाउजेंड में पढ़ेंगे। फिर अगला जो कॉमा लगेगा हमारा टेन थाउजेंड पे लगेगा प्लेस के बाद में, है ना, यानी दो डिजिट के बाद में और लगेगा, पहला तीन फिर अगला दो के बाद में, तो वो पढ़ा जाएगा बेटा, हम उससे पहले आने वाले नंबर को हम लाख में पढ़ेंगे। फिर जो तीसरा कॉमा लगेगा वो अपने से पहले आने वाले नंबर, नंबर को करोड़ में पढ़ा जाएगा, पढ़ाएगा। देखो पढ़ा जाएगा या पढ़ाएगा। देखो पहला तीन के बाद में तो ये अपने से पहले आने वाले को थाउजेंड में पढ़ाएगा, फिर अगला दो डिजिट के बाद में तो ये अपने पहले आने वाले को लाख में पढ़ाएगा, और फिर अगला इसके दो डिजिट के बाद में लग रहा है तो फिर ये अपने से पहले आने वाले नंबर को करोड़ में पढ़ाएगा। सिमिलर देखो पहला तीन के डिजिट के बाद में तो ये अपने से पहले आने वाले नंबर को थाउजेंड में पढ़ाएगा, फिर अगला दो डिजिट के बाद में तो ये अपने से पहले वाले नंबर को लाख में पढ़ाएगा, फिर अगला फिर दो डिजिट के बाद में लग रहा है तो अपने से पहले आने वाले यानी इस नंबर को करोड़ में रीडिंग कराएगा। सिमिलरली ये थ्री के बाद में आ रहा है तो इस पूरे नंबर को ये थाउजेंड में पढ़ाएगा, फिर अगला इन दो के बाद में आया तो इस पूरे को लाख में पढ़ाएगा, फिर अगला अगेन दो के बाद में आया तो ये अपने पहले आने वाले नंबर को करोड़ में पढ़ाएगा। यानी इस नंबर को क्या पढ़ेंगे बेटा हम, seven crore five lakh three thousand eight hundred seventy two, वो लिख दिया मैंने आपके पास में। इसको क्या पढ़ेंगे बेटा हम, eight crore seventy five lakh fifty thousand, ठीक है, थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव। इसे क्या पढ़ेंगे बेटा हम, फाइव करोड़ एट लाख, और इसे क्या पढ़ेंगे बेटा हम, वन थाउजेंड और फाइव हंड्रेड नाइन्टी टू, यानी five crore eight lakh one thousand five hundred ninety two. ठीक है बेटा, तो आई होप बेटा आपको क्वेश्चन भी क्लियर हुए होंगे और ये जो कॉन्सेप्ट है ये भी समझ में आया होगा। आप जल्दी से इस नोट को कॉपी करें या स्क्रीनशॉट लें, फिर मैं आपको इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन के बारे में भी समझाता हूँ। चलिए बेटा प्लीज़ नोट कीजिए। बच्चों जो अगला जो सिस्टम है हमारा न्यूमरेशन का वो है इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन, ठीक है, यानी ये जो इंटरनेशनल लेवल पे यूज़ करा जाता है। इससे पहले मैंने आपको जो पढ़ाया था वो था इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन, जिसमें हम क्या कर रहे थे बेटा, पहला कॉमा लग रहा था तीन डिजिट बाद यानी हंड्रेड प्लेस के बाद, दूसरा कॉमा लग रहा था बेटा हमारा दो डिजिट के बाद यानी कितना टेन थाउजेंड प्लेस के बाद में, अगला कॉमा फिर दो डिजिट के बाद में लग रहा था यानी टेन लाख के बाद में लग रहा था, है ना। तो वो हमारा इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन था। तो वहाँ सिंपल था, आप लॉजिक याद करो वहाँ का तीन फिर दो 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 के बाद में। लेकिन अब जो इंटरनेशनल सिस्टम है ये और भी ज़्यादा आसान है। इसमें जो कॉमा लगता है बेटा ये सिर्फ लगता है बेटा हर यानी एवरी थ्री डिजिट के बाद में लगता है। सिंपल है। तो देखो बेटा मैंने एक नोट लिख दिया है, in the international system of numeration as it is being used we have ones, अधिकतर जो हम यूज़ करते हैं तो इसके अंदर क्या होता है बेटा, वंस प्लेस होता है, टेंस प्लेस होता है, हंड्रेड प्लेस होता है, टेन थाउजेंड प्लेस होता है, एंड देन मिलियंस आते हैं। फिर क्या आता है बेटा, मिलियंस आता है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि भाई मिलियंस का मतलब क्या होता है, तो वन मिलियंस का मतलब क्या होता है बेटा, थाउजेंड थाउजेंड, यानी टेन थाउजेंड थाउजेंड का मतलब क्या हो गया बेटा, टेन लाख। और टेन लाख का मतलब मैंने लिख दिया बेटा वन मिलियन की जो वैल्यू है ना वो दस इंडियन में अगर देखा जाए तो इंडियन में टेन लाख के इक्वल होती है। क्लियर है? यानी वन मिलियन आप इतना याद रखो कि वन मिलियन की वैल्यू होती है टेन लाख के इक्वल होती है। क्लियर है? सिंपल। आपको क्योंकि इसमें कंफ्यूज हो गई थाउजेंड थाउजेंड के, थाउजेंड थाउजेंड का मतलब भी बेटा यही है। आप देखो थाउजेंड थाउजेंड यानी आप मल्टीप्लाई करके देखो बेटा एक दो तीन चार पाँच छः, तो देखो बेटा यूनिट यानी वंस, फिर टेंस, फिर हंड्रेड, फिर कितना आएगा बेटा आपका thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, तब भी, भी तो वही आएगा। तो कन्फ्यूज़न नहीं होना बेटा, इसमें थाउजेंड थाउजेंड का मीनिंग भी वही है, ठीक है ना। थाउजेंड थाउजेंड का मीनिंग भी वही है, यानी वन मिलियन की वैल्यू होती है टेन लाख के इक्वल होती है। क्लियर? अब ज़्यादा comma are use to mark, सिर्फ दो चीज़ों को मार्क करने के लिए यूज़ होता है कॉमा इंटरनेशनल सिस्टम में, वो होता है थाउजेंड्स एंड मिलियंस, यानी वो ये दिखाने के लिए कि कितने तो इसके अंदर थाउजेंड आ रहे हैं और कितने मिलियंस यूज़ करे गए हैं, बस इन दो बातों को दिखाने के लिए कॉमा प्रयोग करा जाता है। यानी अगर आप देखें तो the, the comma comes after every three digit, यानी हर एक तीन डिजिट के बाद में क्या आता है बेटा, कॉमा आता है। अगर हम राइट साइड से देखें तो हर एक तीन डिजिट के बाद में कॉमा हमारे को अप्लाई करना है। देखो बेटा the first comma mark thousand, यानी जो पहला कॉमा आएगा वो थाउजेंड को मार्क करेगा, ठीक है ना, thousand and next comma marks million, तो अगला कॉमा मार्क करेगा बेटा मिलियन को, लेकिन कहाँ से, राइट से, लेफ्ट से रीडिंग नहीं। अगर राइट से अगर आएगा तो पहला कॉमा थाउजेंड को मार्क करेगा और फिर अगला कॉमा मिलियंस को। जैसे मैंने यहाँ लगा रखा है बेटा, देखो पहला तीन डिजिट के बाद में, फिर तीन डिजिट के बाद में, यानी पहला कॉमा जो आएगा वो अपने से आने वाले आगे वाले डिजिट को थाउजेंड में रीडिंग करेगा। यानी अब आप इसे क्या बोलोगे, कितना बोलोगे आपको, आप बोलोगे इसको six, six hundred three thousand बोलोगे। और अगला जो कॉमा आएगा ये आया हमारा फिर तीन डिजिट के बाद में आया, तो इससे पहले वाला जो नंबर पढ़ा जाएगा वो मिलियंस, यानी इसे एटी मिलियंस पढ़ा जाएगा। सिमिलरली ये देखो बेटा, पहला तीन डिजिट के बाद में आया तो जो अपने से आने वाले को वो थाउजेंड में पड़ेगा। फिर इसके बाद में जो कॉमा आया तीन डिजिट के बाद में, ये अपने से पहले वाले नंबर को मिलियंस में पड़ेगा। सिमिलरली ये है, तो मैं इनका नेमिंग लिख के दिखाता हूँ बेटा, आपको समझ में आ जाएगा। नेमिंग देखो बेटा इनकी, इसको देखो बेटा तीन, तीन के बाद फिर देखो ऐसी इसमें तीन, तीन के बाद फिर तीन, तीन के बाद में, तो इसका नाम क्या रखा जाएगा बेटा, पहला जो है ये होगा हमारा एटी मिलियंस पहला बेटा, ठीक है, मिलियन, और फिर six hundred, six hundred six hundred three thousand और फिर कितना है बेटा फोर हंड्रेड फिफ्टी सिक्स, यानी फोर हंड्रेड फिफ्टी सिक्स। अब बेटा एक चीज़ देखो यहाँ पे, यहाँ पे इसको तो हमने मिलियंस बोला और इससे ये हिंदी में जैसे बोला छः सौ तीन हज़ार है, यानी सिक्स हंड्रेड थ्री थाउजेंड पढ़ा जाएगा इसे, यानी पहला कॉमा जो आएगा वो थाउजेंड के लिए और दूसरा कॉमा जो आएगा अपने से आने वाले को मिलियंस में पड़ेगा, यानी इसे बोलेंगे हम एटी मिलियंस, मिलियन बोलेंगे और सिक्स हंड्रेड थ्री, यानी ये सिक्स हंड्रेड थ्री है ना, इसको सिक्स हंड्रेड थ्री। अब इसके बाद में हमें थाउजेंड लगाना है, फिर ये अलग से पढ़ा जाएगा बेटा फोर हंड्रेड फिफ्टी सिक्स, यानी फोर हंड्रेड फिफ्टी सिक्स, क्लियर है। सिमिलरली इसे क्या पढ़ेंगे बेटा हम दूसरे वाले को, आप देखो इसे क्या पढ़ेंगे बेटा हम, ये फिफ्टी है काउंटिंग में, तो फिफ्टी पहला आएगा बेटा मिलियन, दूसरा एट हंड्रेड वन, यानी इसे पढ़ेंगे बेटा हम eight hundred one thousand, eight hundred one thousand, ठीक है। कितने हज़ार हैं, आठ सौ एक हज़ार, यानी एट हंड्रेड वन थाउजेंड है। फिर इसको तो तुम नॉर्मल पढ़ो फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड और कितना नाइन्टी टू, नाइन्टी टू, ठीक है बेटा। नेक्स्ट कितना है बेटा आपका थर्ड पार्ट है जो इसका, वो है सिक्सटी फाइव मिलियंस और ये देखो जीरो है। अब यहाँ पे सिर्फ इसे ट्वेंटी फाइव पढ़ा जाएगा ना अपने अकॉर्डिंग, तो ट्वेंटी फाइव क्या थाउजेंड पढ़ा जाएगा, तो इसे बोलेंगे बेटा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और आगे क्या है बेटा three hundred one, three hundred one, ठीक है बेटा। यहाँ पे देखो सिंपल है, दोनों में कंफ्यूज मत होना। इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन में पहला कॉमा तीन, फिर दो, दो के बाद। इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ, uh, न्यूमरेशन में पहला कॉमा थ्री, फिर हर यानी हर एक तीन डिजिट के बाद में हमें कॉमा यूज़ करना है, ठीक है।
यहाँ पे क्या कर रहा है, पहला कॉमा यानी अगर राइट से देखें यानी पीछे से आ रहे हैं हम, तो पहला कॉमा रिप्रेजेंट करेगा थाउजेंड्स को और दूसरा कॉमा मिलियंस को। रिप्रेजेंट करने का यानी मार्क करने का थाउजेंड और मिलियंस का मतलब क्या है कि जो पहला कॉमा आएगा ना, इससे पहले जो भी नंबर बनेगा, तीन डिजिट का, दो डिजिट का, एक डिजिट का, हम लिखेंगे तो तीन के उसमें ही ट्रिपलेट में, तो जो नंबर होगा वो थाउजेंड में पढ़ा जाएगा। फिर अगला जो इनके बाद में कॉमा आएगा वो अपने आगे वाले नंबर को मिलियन में पढ़ाएगा। क्लियर है, सिंपल है, ऐसे है। तो एक तो बेटा आप तुम ये बात याद रखना कि भाई वन मिलियन की जो वैल्यू होती है, मिलियन की जो वैल्यू होती है, वन मिलियन की वैल्यू वो टेन लाख के इक्वल होती है। पहली बात ये याद करना। अच्छा, आपको पता है बेटा कि वन लाख के अंदर कितने थाउजेंड होते हैं? वन लाख के अंदर कितने थाउजेंड होते हैं बेटा, पता है ना आपको ढंग से कितने होते हैं? यानी हंड्रेड थाउजेंड होते हैं बेटा। यानी आप सौ हज़ार हो जाते हैं जब हमारे, तो हम उसे क्या कहते हैं बेटा, वन लाख कहते हैं। ऐसी एक करोड़ का मतलब क्या होता है बेटा, वन करोड़ का मतलब क्या होता है बेटा, हंड्रेड लाख को कहते हैं बेटा, यही होता है ना। तो ये कुछ बातों को आप ध्यान रखना, ठीक है। तो आप उसको कन्वर्ट, जो एक्सरसाइज आएगी हमारी एनसीईआरटी की नेक्स्ट, उसके अंदर कन्वर्जन ऑफ नंबर बहुत इंपॉर्टेंट पूछे गए, ठीक है। तो मैं उनको कन्वर्ट करना भी सिखाऊंगा आपको कैसे करना है, ठीक है। तो आप पहले तो इनको नोट कीजिए, ठीक है। आई होप आपको ये क्लास समझ में आई होगी और आपको पसंद भी आई होगी वीडियो, ठीक है बेटा। तो हम मिलते हैं बेटा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। जब तक के लिए आप इसको नोट कीजिए and thanks for watching this video.